बॉलिवुट की फैमस एक्टरस करीना कपूर खान इन दिनों अपनी प्रेगनेंसी के चलती काफी चर्चा में बनी हुई है जी हाँ दोस्तों जानकरी के लिए आपको बता दें कि बीते कुछ दिनों पहले ही सैफ अली खान और करीना कपूर खान ने अपने फैंस को ये गुट न्यूस दी थी कि जल्द ही उनके घर एक नया महमान आने वाला है जी हाँ तैमूर अली खान के बाद एक और नन्ना सा महमान आने वाला है सैफ और करीना की जिन्दगी में सैफ और करीना एक बार फिर से पेरेंस बनने वाले हैं जिसके चलते लगातार सोशल मीडिया पर बधाईयों का तानता लगा हुआ है इस बीच कपूर खानदान से लेकर पटोदी खानदान में खुशी का माहौल देखने को मिल रहा है वहीं दूसरी ओर करीना कपूर खान लगातार चर्चा में बनी हुई हैं अपनी अपकमिंग मूवीज को लेकर दरसल जानकरी के लिए आपको बता दें कि करीना कपूर खान अपनी आने वाली फिल्म लाल सिंग चड़ा की शूटिंग में बिजी हैं और इस दोरान करीना अपनी सेहत का भी खयाल रख रही हैं वहीं करीना की जिन्दगी से जुड़े हुए पुराने किस्ते भी वाइरल हो रहे हैं ऐसा ही एक किस्ता आज की इस खास रिपोर्ट में हम आपको बताने जा रहे हैं दरसल जानकारी के लिए आपको बता दें कि जहां एक और करीना अपने बयानों के चलते सुर्खियां बटोरती हुई नजर आती हैं तो वहीं दूसरी और करीना ट्रॉलिंग का सामना करती हुई भी देखी जाती हैं एक वक्त ऐसा भी आया जब करीना को सोशल मीडिया पर यूजर्श ने काफी बड़ी बात कह दी थी दरसल आपको बता दें कि यूजर्श ने सोशल मीडिया पर करीना को आंटी तक कह दिया था और फिर क्या था? इसके बाद करीना ने भी अपने गुस्ते को जाहिर किया जानकरी के लिए आपको बता दें कि जब करीना बॉलिवूट के फैमस एक्टर अर्बाज खान के शो में पहुची थी तब उस दोरान उन्होंने यूजस पर अपने गुस्से को जाहिर किया दरसल आपको बता दें कि करीना अब तक कई बार ट्रॉलिंग का सामना करती हुई देखी गई है करीना ने बताया कि जब सोशल मीडिया पर उन्हें आंटी कहा गया करीना कहती हुई नजराई कि लोग इस बात को नजर अंदास कर देते हैं कि सेलेब्रिटीज की भी फीलिंग्स होती है और उनके भी इमोशन्स होते हैं वो सोचते हैं कि सेलेब्रिटीज एक्टर्स और एक्टरिस की कोई फीलिंग्स नहीं होती है जिसके मन में जो आता है वो लिख देता है। जानकरी के लिए आपको बता दें कि करीना कपूर खान को एक यूजर ने कॉमेंट करते हुए लिखा था कि अब आप आंटी हो गई हैं। टीनेजर जैसा बनने की कोशिश मत करो। और इस तरीके से करीना को लेकर सोचल मीडिया पर एक यूजर ने ये प्रतिक्रिया दी थी। वहीं करीना ने भी शो में अपने गुस्से को जाहिर किया। आज के समय में देखा जाए तो करीना ट्रॉलिंग का सामना करती हुई तो देखी जाती हैं। लेकिन हमेशा ही अपनी खुपसूरती अपनी फिटनेस के जरिये हर किसी को दीवाना कर देती है। करीना अपनी फिटनेस के चलते हमेशा ही लाइम लाइट में बनी रहती है और हर किसी का ध्यान अपनी ओर खीची लेती है हमारी इस खास रिपोर्ट में दर्शकों इतना ही तब तक के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन निउस